हलो फ्रेंट्स स्वागत आप सभी का मेरे यूटूब चैनल SB Medicine में और आज हम रिव्यू करने वाल हैं विकासुल केप्सुल का तो अगर आपने अभी तक मेरे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हैं तो इससे सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन जरूर सब्सक्राइब के लेकिन उन यूज करने वाले काफी लोगों को पता नहीं होता हैं कि इससे कैसे यूज करना है इसके के के साड़ एफेक्ट हो सकते हैं तो शुरू करते हैं विकासूल के बारे में विकासूल एक विकांप्लेक केफ्शूल है जो कि हमारे बाल नाकून और तोचा में बहुत ही इंपोडेंट रोल प्ले करता हैं इसमें उपलब दे बायोटेन हमारे जर्दे होय बालों को रोकता हैं और हैर फॉल वाली प्रोब प्लॉम में और कमजुरी मैसुस हो रहे हो जैसे कि कॉई भी बिमारी की बाद अगर आपको कमजुरी मैसुस होती हैं मानचैय में मैठन हो उड़ा हो खून की कमी हो पगा Neverлад system के कारण अगर कहीं दर्द हो रहा है तो उहां पर यह कैपसुल बहुत भी खास काम करता है हालां कि ये तंत्री का तंत्र के गरान होने वाले दर्द में supporting रूप में काम करता है इसके साथ आपको दूसरी medicine पी लेना रेती है ये वीकासुल multi-vitamin formulation है जिसमें vitamin B complex और vitamin C होता है जिससे ये मुँखे छाले मिटाना में बहुत ही शांदार काम करता है ये जक्मठीक करना में भी बहुत अच्छा है ये आपके सरीर में ठकावट को दूर कर ताजगी भर देगा ये आपके immunity system को boost करता है ये आपके weight को भी maintain करता है इसके use से आपका वजन नहीं बढ़ेगा इसकी एक चीज बहुत अच्छी है कि इसे pregnant lady भी use कर सकते है और 18 साल की उम्र से उपर वाले सभी लोग इसका इसका इस्तिमाल कर सकते है वीका सुलका सारब भी आता है उसे भी आप इस्तिमाल कर सकते है ये सबसे सस्ता multi-termin है वहीं अगर बात करेज के side effect की तो इससे सिरदर्द हो सकता है दस्त लगना, weakness, छाती में दर्द होना, चक्कराना इसकीन पर लाल निशान पर सकते है यूरिन का कलर पिला हो सकते है और भी अगर आपके कुछ side effect हो तो आप अपने डाक्टर से सला ले वेसे इसके side effect बहुत कम मातरा में या फिर बहुत कम लोगों के नजर आते है वहीं बात करें अगर इसके dose की तो इसे एक capsule रोज खाने के बाद आपको दिन में एक बार लेना है इसे आप कभी भी ले सकते हो साधे पानी के साथ में और या फिर आप अपने डाक्टर की सला के नसार इसका यूज कर सकते हो तो फ्रेंड्स कैसा लगा आपको विकासूल केपसूल का रिव्यू अगर वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक करें कमेंट करें शेर करें थेंक्यू